भांडवपूर जेन तीर्थ में चातुर मास को लेकर संतो का हुआ भवे नगर परवेश स्री राज़ंदर सुरी जेन सवाब भवन का हुआ समरपन समारो साईलावकन सेतर के भांडवपूर जेन तीर्थ में जेनाचारिय जरतन सुरीश्वर महराज आदी मूनि मंडल एम सादवी स्री अरुनपरबस्री आदी स्रमणी वरंत का समया पूर्वक मंगलवार को सातुरम सार्थ परवेश हुआ साथ नगर परवेश हुआ नगर परवेश को लेकर भवय वर्गोडा निकाला गया जिसमें कलसदारी बाली काई बेंड बाजे धोल दमाकों के साथ महिलाय मंगल गीत गा रही थी तो यूगा गुरुदेव के जैकारे लगा रहे थे जैनाचारिय भांडपूर तीर्थ में परवेश करते ही भांडपूर जैन तीर्थ जैकारों से गुण जूठा स्रावक स्राविकाओं ने संतों का स्वामया कर असिरवाद लिया इस तुरान जैन समाज की और स्ट्रे पलक पावड़े विशा कर जैन जैनाचारियों का स्वागत किया महिलाओं ने अक्सत्व गहुली से जैनाचारिय का स्वागत किया चातुर माराज को लेकर सजद्द कर सामिल यूवाउवाई रूसों ने नर्तिय और जिन्जासन वग्रुदेव के जहकारे लगा कर खुशी का इजार किया इसके बाद धर्म सभा हुई इस मौके बाद जहनाचारिय जहरत्द सुरिश्वर माराज ने धर्म शातुर मास के मेतों पर परकाश डाला जीवन को अगर सार तक बनाना हो तो मनुस्य को धर्म के मारग पर सलना होगा क्योंकि धर्म ही एक ऐसा मारग है जो मनुस्य को सही रा दोरान कई सरी राजंदर सुरी जैन सबाब भोवन का हुआ उद्गटन तिर्थ परिशर में नुतन निर्मित सरी राजंदर सुरी जैन सबाब भोवन का निर्मान मातो सरी कुकी बाई साहिप संद बाल गोता यम पुत्र वदू संसल देवी नेनमल बाल गोता की पुनिश म प्रमनी वंद का भंडपूर तिर्थ में क्राने का लाब चांचोर निवासी दुदाजी संदाजी कटारिया संगवी परिवार ने लिया जैनाचारिय सरी जरतन सुरिश्वर महराज ने सातुरमासिक आरधना पर प्रकाश डाला एवं तिर्थ परिशर में नुतन निर्मित राज संदन वाटिका का लाब शा मनोर मल वस्ती मल अंदानी सुराना निवास्ती हस्ते विक्रम कुमार संदन मल अंदानी ने लिया सुरिय विहार का लाब दली संद खेताजी मोनो तिलोडाने लिया लावणने विहार का लाब मोड मल जोईताजी बापना थलवाड हाल साहलाने लिया प्रवेश में गुजरात मध्य परदेश तमिल नाडू करनाटक आंध्रा परदेश आधी प्रांतों से गुरू भगतों ने पहुंच कर लाब लिया जानी तोहे ताजी रहो भी ओ गुरू समें फरो छेल बंडू मैं फरो भाज बंडू मैं नाओ डाज रहो मैं हरी पने ताज थड़ा गरवता ताजी रहो मैं हर दे चाह रहो मैं परेश रहो भाज बंड़ मैं झाल झाल तार, प्रेख जार, ठी deductने ए gosh. ठाल ठाल आख चेज़ चप्षम सबस्स कहते हैं आखना आख।